सोरायसिस की समस्या होने पर खाने पीने का ध्यान रखने की जरूरत होती है। इसमें लापरवाही बरतने से परेशानी बढ़ सकती है। यह बीमारी किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है। इस बीमारी का कोई कारगर इलाज नहीं है, इसलिए इसे कंट्रोल रखना जरूरी है। सोरायसिस के मरीजों को खाने पीने को लेकर सावधान रहना चाहिए। आपको ऐसे फूड्स के बारे में बता रहे हैं जो यह समस्या बढ़ा सकते हैं। इन फूड्स से बचना चाहिए। अगर आप सोरायसिस से पीड़ित हैं तो नूडल्स, पास्ता, नमकीन, चिप्स, बेकरी उत्पाद आदि का सेवन न करें। इनके सेवन से शरीर की इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है और इन्फ्लेमेशन बढ़ता है। सोरायसिस के लक्षणों को कंट्रोल करने के लिए ज्यादा तली भुनी और मीठी चीजों से भी दूरी बनाएं। डेयरी प्रोडक्ट्स का सेवन सोरायसिस के लक्षणों को बिगाड़ सकता है। अगर आप सोरायसिस से पीड़ित हैं तो दूध, अंडे, चीज, पनीर आदि डेयरी प्रोडक्ट्स का सेवन करने से परहेज करें। सोरायसिस की बीमारी में नाइटशेड सब्जियां जैसे आलू, बैंगन, टमाटर और काली मिर्च का सेवन करना नुकसानदायक साबित हो सकता है। सोरायसिस से पीड़ित लोगों को इन सब्जियों का सेवन करने से बचना चाहिए। दरअसल नाइटशेड पौधों में सोलनिन होता है, जो दर्द और सूजन को बढ़ा सकता है। इन सब्जियों से परहेज करके आप सोरायसिस के लक्षणों को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप सोरायसिस से पीड़ित हैं तो आपको रेड मीट का सेवन करने से बचना चाहिए। रेड मीट खाने से सोरायसिस ट्रिगर हो सकता है। दरअसल रेड मीट में पॉलीअनसैचुरेटेड फैट होता है, जो घावों को बढ़ा सकता है। रेड मीट खाने से जलन और खुजली की समस्या भी बढ़ सकती है, इसलिए सोरायसिस की समस्या होने पर रेड मीट से परहेज करने की सलाह दी जाती है। सोरायसिस की बीमारी में ग्लूटेन वाले फूड्स खाने से परहेज करना चाहिए। अगर आपको सोरायसिस है तो पास्ता, नूडल्स और गेहूं से बनी चीजें ना खाएं। कुछ लोगों को ग्लूटेन से एलर्जी होती है, जिससे सूजन बढ़ सकती है। ऐसे में ग्लूटेन का सेवन करने से सोरायसिस के लक्षण और अधिक बढ़ सकते हैं। ग्लूटेन वाली चीजें खाने से मेटाबॉलिज्म भी कमजोर हो सकता है। शराब का सेवन करना स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। सोरायसिस के मरीजों को शराब से पूरी तरह परहेज करना चाहिए। शराब का सेवन करने से सोरायसिस ट्रिगर हो सकता है। दरअसल शराब का सेवन करने से सूजन की समस्या बढ़ सकती है, जिससे सोरायसिस के लक्षण खराब हो सकते हैं। अगर आप सोरायसिस से पीड़ित हैं तो शराब का सेवन करने से बचें।
खट्टे फलों का सेवन सोरायसिस के मरीजों के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। दरअसल संतरा, मौसम्बी और नींबू जैसे खट्टे फलों का सेवन करने से एलर्जी और सूजन बढ़ सकती है। इससे शरीर में जलन की समस्या भी बढ़ सकती है। इसलिए सोरायसिस से पीड़ित लोगों को खट्टे फलों से परहेज करना चाहिए। सोरायसिस के मरीजों को ऐसे फूड्स खाने से परहेज करना चाहिए जो त्वचा में सूजन या जलन पैदा कर सकते हैं। इन फूड्स से परहेज करने से सोरायसिस के लक्षणों को कंट्रोल करने में मदद मिल सकती है। हमारा आपसे विनम्र निवेदन है कि किसी भी उपाय को आजमाने से पहले अपने चिकित्सक से अवश्य संपर्क करें। हमारा उद्देश्य आपको जानकारी मुहैया कराना मात्र है। स्वास्थ्य चर्चा इस जानकारी के लिए जिम्मेदारी का दावा नहीं करता है।